फाइनली दोस्तो होंडा SP 125 का एक बड़ा अप्टेट आ चुका है क्योंकि इस बाइक का एक स्पोर्स एडिशन लॉंज हो गया है दोस्तो होंडा SP 125 स्पोर्स एडिशन में थोड़ा बहुत बदलाब आ चुका है जैसे आपको मिलेगा दोनों डिफरेंट कालर एक है ब्लू म स्पोर्स एडिशन का कालर कॉम्बिनेशन बहुत ही स्पोर्टी लुक दिया है इस बाइक को और साथ पर आपको SP 125 के नीचे स्पोर्स एडिशन का स्टिकरिंग भी मिल जाएगा दोस्तो होंडा SP 125 आप खरितने सोच रहा हो तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही गुद एक आच्छा क्वाइबर दिया है और साथ पर आपको मिलेगा फ्रॉंट जो सस्पेंसर आपको दिया है वह आपको मिलेगा टेलिसकोफिक फो क्यूंकि आपका राइडिंग के जरीए आप आप रोडिंग और सेटी पर राइड करने के साहिब आपको कोई भी दिक्क्त नही बिल जाएगा और एक चीज़ बाता हो आपको पोडिस विरियंटी आयेगा कोई भी ड्राम विरियंट नहीं आएगा दोस्तों आप देख सकते हैं राम बिरियंट और डिस विरियंट बट जो स्पोर्स अधिशन लॉंच किया है उस पर आपको स्टीप इस प्रियंट पर आ आप नहीं हुआ है स्पोर्ट सेरिशन पे आपको सेम तू सेम जो नॉर्मल होंडा एसपी 125 का इंजीन मिलेगा आपको स्पोर्ट सेरिशन पे सो दोस्तों इस पर आपको मिलेगा 124.9 cc एरफुल 4-stroke BS6 OBD2 E20 आपडेटेट इंजीन जिसकी बात करते हैं दोस्तों इस पाइक पर आराम से 65 के उपर माइलेज मिलेगा डेडिकेट वीडियो है इस चैनल पे होंडे SP125 को लेके आप देख सकतों आपको बहुत ही इनफोर्मेशन मिल जाएगा क्योंकि मैं दोस्तों इस पाइक को खुद 3 साल से राइट कर रहा हूँ और दोस्तों इस पाइक का जो खासी चीज है अच्छा माइलेज, कॉमफोर्टेबल राइट एंड लो मेंटेन कोस्ट लागेगा फिलल दोस्तों इस पाइक का चारो कालर फिरेंट पे अभी आता है, यह है रेट कलर और साथ पे हॉइट का स्टिकरिंग और यह ब्लैक कलर रेट का साथ के स्टिकरिंग और यह है ब्लू कलर साथ पे आपको हॉइट कलर का स्टिकरिंग मिल जागा दोस्तो होंडेस पे 125 का sitting components बहुत ही आच्छा है, जो sports model आया है, उसका भी sitting components बहुत ही आच्छा होगा, क्यों भी same to same ही है, और दोस्तो एक चीज़ गौर करके देखिए, इस पे जो side indicator है ना दोस्तो, इस पे sports edition पे भी कोई भी बदलब नहीं किया है, इस पे आपको halogen indicator भी मि आ चुका है, आप 20% इतलर और 80% petrol पे इस पाइक को चल सकतो, और दोस्तो इस पाइक का petrol tank capacity है, और इसका mileage आप 65 के उपर आराम से रिकल सकतो, friend meter console देखिए, आपको same to same मिलेगा जो होंडेस को 125 sports edition पे, कोई भी आपको Bluetooth का features अभी तक नहीं दिया है sports edition पे, दोस्तो थोड़ा स इसका engine बहुत ही refine है, और दोस्तो कोई पे आपको gear change का issue नहीं होगा इस bike पे, होंडेस पे 125 sports edition पे आपको same to semi engine मिलेगा, थोड़ा change हुआ इसका color graphics, दोस्तो होंडेस पे 125 sports edition का pricing जो normal variant से 1 से 2,000 रुपिय ज़्यादा हो सकता है, फिलाल जो normal होंडेस पे 125 का this variant का price है, ओ है 1,09 1000 के अंदर, दोस्तो यह मेरा सीटी का price है, आपका सीटी पे थोड़ा बहुत up-down हो सकता है, क्योंकि depend करता है RTO judges के ऊपर, दोस्तो आप नियारेस्ट आपका होंडेस पे content कार सकतो, आपको sports edition और normal edition सब details information मिल जाएगा, दोस्तो इस चैनल पे होंडेस पी related बहुत सारा वीड अच्छा है और नया नया अपडेट में सब कुछ provide कहा हूँ, आप देख सकतो